सो हेलो एवरीवन ये आज का पांचवा वीडियो है एंड इसके बाद एक और वीडियो बस आने वाला है। इसका रीज़न मैं आपको इसी वीडियो में एक्सप्लेन कर दूंगा। आज के चार वीडियोस, एक दो तीन चार, चारों वीडियोस आपको यहाँ पे आई बटन पे मिल रहे होंगे एक के बाद एक, सो आप डेफिनेटली देख लेना इन वीडियोस को। इसके साथ ही गाइज वीडियो के एंड स्क्रीन में भी गाइज मैं जो है लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, सो वहाँ से भी आप जाकर के देख सकते हो। सो, अब गाइज स्टार्ट करते हैं वीडियो को एंड इस वीडियो को लाने में मैं थोड़ा लेट हूँ, मतलब अगर आप देखोगे प्रीवियस वीडियो का टाइम तो आपको थोड़ा ज़्यादा गैप दिखेगा। रीज़न इसका ये है क्योंकि बहुत सारे जो है आप ये कह सकते हो छोटी कंपनीज है तो इसके जो है रिजल्ट्स आपको वेबसाइट पे नहीं मिलते हैं, आपको डायरेक्ट बीएसई पे जा करके खोजना पड़ता है। नोटिफिकेशन साउंड अगर आया हो तो उसे इग्नोर करना, बीएसई की वेबसाइट पे जाके आपको खोजना पड़ता है। सो ज़्यादा ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे एंड स्टार्ट करेंगे वीडियो को। क्वार्टरली रिजल्ट का सिलसिला लगातार जारी है। मैं एक बार आपको एक्सप्लेन कर दूं, आ, मैंने एंजल वन कवर कर लिया, हैथवे केबल कवर कर लिया, जेरी गोल्ड जैसे मैंने कहा मुझे बीएसई वेबसाइट पे तक नहीं मिला, आप समझ रहे हो, एनएसई पे तो नहीं मिला कोई बात नहीं, बीएसई की वेबसाइट पे भी मुझे नहीं मिला, अब पता नहीं मेरा फॉल्ट है कहाँ का फॉल्ट है। जस्ट डायल, अगर जस्ट डायल की बात करें तो जस्ट डायल में मतलब डिस्कस शायद रिजल्ट नहीं आया था या जो भी है, तो जस्ट डायल को इसलिए छोड़ दिया मैंने। एंड उसके बाद हाँ ओके, तो रिजल्ट नहीं आया था जस्ट डायल में। उसके बाद जस्ट राइड की बात करें तो जस्ट राइड में आप यहाँ पे देख सकते हो एक करोड़ का मार्केट कैप है एंड क्वार्टर्स में सब आपको जीरो ही दिखेगा। तो इसको डिस्कस करने का मतलब नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कंपनी खराब है। एक करोड़ का अगर मार्केट कैप है तो उसका सेल्स बहुत कम होगा एंड बहुत कम सेल्स जो होगा उसको जीरो पॉइंट कुछ होगा तो वो दिखता नहीं है। आप कह सकते हो लाख में सेल होगा, मान लो एक लाख दो लाख सेल होगा, या फिर मान आप कह सकते हो हजार में होगा, पचास हजार का सेल, अस्सी हजार का सेल, तो इसलिए यहाँ पे जो आपको नहीं दिख रहा होगा। सो इसलिए मैं इसको डिस्कस नहीं करूंगा। आप यहाँ पे अगर देखोगे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट भी, फिर भी यहाँ पे आपको जीरो दिखेगा। सो इसलिए मैं इसको डिस्कस नहीं करूंगा। मॉर्गेनाइट की बात करें तो मॉर्गेनाइट में जो है इस बार पिछले बार के क्वार्टर का रिजल्ट आया है, मतलब इसलिए मैं इसे डिस्कस नहीं करूंगा, थोड़ा डिसअपॉइंटिंग है। आप देख सकते हो दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट जो है वो अभी आया है, अभी आप समझ रहे हो, जो इसके पिछले मतलब तीन महीने पहले आना चाहिए था, जो भी है, इसलिए मैं इसको डिस्कस नहीं करूंगा। बाकी अगर आप चाहो तो वीडियो पॉज करके इसको देख लेना, देन इसको देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। वैसे आ, मेरे हिसाब से रिजल्ट तो ठीक ही ठाक है, उतना कुछ आ, खराब नहीं है, रिजल्ट अच्छा ही है। बाकी आ, आगे बात करें नेटवर्क 18 की, तो नेटवर्क 18 जो है आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे आप देख सकते हो नेटवर्क 18 का भी रिजल्ट अभी तक नहीं आया हुआ है। आप देख लो लास्ट जो डेट है अनाउंसमेंट का वो 10 तारीख की है एंड आज 17 तारीख है। सो नेटवर्क 18 को भी मैं डिस्कस नहीं कर रहा। इसके बाद क्या आता है, quick heal and TV 18 broadcast, इन दोनों को मैं डिस्कस करूंगा, तो अब टेंशन मत लो। इसके बाद एक और वीडियो आएगी जिसमें हम टीवी 18 ब्रॉडकास्ट को डिस्कस करेंगे। सो बहुत सारी बातें हो गई, अब चलते हैं डायरेक्ट इस पे, कहाँ गया, ओके। सो ये है क्विक हील एंड ये ये है इसका जो है प्रेजेंटेशन। काफी छोटे नंबर्स लिखे हुए हैं, तो मैं आपको बोलूंगा आप वीडियो का क्वालिटी थोड़ा इंक्रीज कर लेना। मैं अभी थाउजेंड एटी पी पर अपलोड करने की कोशिश करूँ कोशिश करूंगा एंड आप भी थोड़ा सा इंक्रीज कर लेना, मैं जूम करके भी दिखाने की कोशिश करूंगा एक बार। ओके, सो यहाँ पे देखो टोटल इनकम कितनी है, मतलब रेवेन्यू की बात हो रही है, कितनी है, दिसंबर थर्टी फ़र्स्ट मतलब इसके पहले क्वार्टर में 70 थी, उसके पहले क्वार्टर में 109 थी, इस बार 59 है। मतलब अगर हम मार्च मार्च 2022 को मार्च 2023 से कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे जो है हमें एक बहुत बड़ा गैप या फिर कह लो एक बहुत बड़ा फॉल देखने मिलता है। उसी तरह से अगर हम ईयर को कंपेयर करते हैं financial year 22 and financial year 23 को कंपेयर करते हैं तो भी यहाँ पे हमें 60 करोड़ का फॉल देखने मिलता है। सो यस ये काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है सेल्स गिरना एंड <clears throat> सॉरी एंड उसके बाद अगर हम बात करें प्रॉफिट बिफोर टैक्स की, यहाँ पे देख सकते हो प्रॉफिट बिफोर टैक्स तो ये वाला आप यहाँ पे देखो, ये क्या है? मतलब यहाँ पे क्या चीज़ है? तो मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको ब्रैकेट में दिख रहा है इट मीन्स वो नेगेटिव वैल्यू है एंड अगर आपको नॉर्मल दिख रहा है इट मीन्स वो पॉजिटिव वैल्यू है। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, अगर कोई आपको ब्रैकेट में दिख रहा है इट मीन्स वो पैसा जा रहा है एंड अगर कोई बिना ब्रैकेट ब्रैकेट का है मतलब जो ये सब वैल्यूज है, इसका मतलब वो पैसा आ रहा है। ओके तो यहाँ पे अगर आप देखोगे <clears throat> सॉरी अगेन गलत थोड़ा सा गाइस आप समझ ही सकते हो। सो, अगर आप यहाँ पे देखोगे मार्च थर्टी फ़र्स्ट मतलब पिछले बार का क्वार्टर जो है उसमें जो है यहाँ पे थर्टी थ्री करोड़ का सेल्स प्रॉफिट बिफोर टैक्स था लेकिन इस बार जो है बहुत कुछ घटा एंड उसके बाद आप कह सकते हो जो एक्सपेंसेस है वो भी इंक्रीज हुआ देख सकते हो एक्सपेंसेस इंक्रीज हुआ एंड उसकी वजह से ये जो लॉस है वो इंक्रीज हो गया एंड देख सकते हो इसके पिछले क्वार्टर में 11 करोड़ के आसपास का लॉस था एंड इस क्वार्टर में अराउंड 10 करोड़ के आसपास का लॉस है। तो हाँ डिसअपॉइंटिंग है 33 करोड़ के प्रॉफिट से 10 करोड़ के आसपास का लॉस बहुत लंबा जंप है मतलब डाउन जंप ऊपर वाला जंप नहीं। तो यस प्रॉफिट भी घटा है प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटा है एंड अगर आप यहाँ देखोगे तो पिछले uh, पिछले फाइनेंशियल ईयर में 103 करोड़ का प्रॉफिट था लेकिन इस बार जो है सिर्फ़ और सिर्फ़ 9 करोड़ का प्रॉफिट है। तो यहाँ भी बहुत बड़ा जंप है आप समझ लो 103 करोड़ से 9 करोड़ कहाँ से कहाँ तक हम जा रहे हैं। देन उसके बाद और अगर आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको नेट प्रॉफिट भी दिखेगा। प्रॉफिट फॉर द पीरियड देख सकते हो ये देखो profit for the period tax expense यहाँ पे माइनस हुआ जैसे देखो टैक्स माइनस होता है ना सो ये देखो टैक्स का पैसा जो होता है वो जा रहा होता है, इसलिए यहाँ पे जो ब्रैकेट में जो मैं कह रहा था। सो, यहाँ पे अगर आप देखोगे प्रॉफिट फॉर द पीरियड तो देख सकते हो ये सब भी नेगेटिव वैल्यू है। मार्च 2022 में पॉजिटिव था लेकिन इस बार जो है दिसंबर में भी नेगेटिव था एंड इस बार भी नेगेटिव था। तो 26 करोड़ से 6 करोड़ वो भी नेगेटिव में बहुत बड़ा जंप है। एंड इसके बाद 78 करोड़ से 7 करोड़ मतलब 70 करोड़ का डाउन जंप तो ये भी बहुत ज़्यादा वैल्यू है। एंड इसी वजह से मुझे जो है नहीं लगा अच्छा ये रिज़ल्ट एंड सीरियसली कहूँगा तो मुझे इसमें कुछ भी अच्छा नहीं लगा, सब कुछ डिक्रीज हो रहा है, सब कुछ मतलब literally everything is decreasing and आप खुद से देख करके बता देना आपको ये कहाँ से मिलेगा, मैं आपको बता चुका हूँ, फिर से एक बार बता देता हूँ। सिंपल से आपको बीएसई के वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पे आपको यहाँ पे बीएसई के वेबसाइट पे आ जाना है, यहाँ पे सर्च करना है मान लो Quick Heal, क्योंकि हम Quick Heal के बारे में ही बात कर रहे हैं।
तो क्विक हिल टेक्नोलॉजी सर्च करना है, फिर आपको नीचे आना है अनाउंसमेंट में, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पे रीड करना है जहाँ पे आपको दिखता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट करके। यहाँ पे इस केस में आपको नहीं दिखेगा, बट यस आप अंदाजा लगा सकते हो, जब आपका एक्सपीरियंस हो जाएगा आप समझ जाओगे। जैसे ये ज़्यादा एमबी का है, इसका मतलब क्या इसमें ज़्यादा पेज होगा, एंड ज़्यादा पेज होगा इट मीन्स यहाँ पे हो सकता है फाइनेंशियल हो, तो आप इसको खोलोगे तो आपको यही मिलेगा जिसमें तीस पेज के आसपास होंगे एंड आपको ये चीज़ मिल जाएगा। तो एंड करते हैं गाइज यहाँ पे वीडियो को। इसके बाद जो है गाइज आने वाला है इस पे कौन कहाँ गया ये, ओके सो ये जो है टीवी एटीन है, आपको यहाँ पे नाम दिख रहा होगा टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट। तो इसका भी मैं जो है रिजल्ट यहाँ पे नहीं दिखाऊंगा अभी, तो जो भी है इसको डिस्कस करेंगे। तो आप सब्सक्राइब कर दो एंड इसकी इसके बाद ही वो वीडियो आएगा। तब तक के लिए जय हिंद एंड thanks for watching.